नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं nervous system. तो आज हम देखते हैं nervous system क्या होता है। Nervous system is one of the regulatory system of body. तो जो हम nervous system है उसे हम रेगुलेटरी सिस्टम भी बोलते हैं, हमारे बॉडी का रेगुलेटरी सिस्टम भी बोलते हैं, क्योंकि हमारे बॉडी की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल के रख करके रखता है, हमारे बॉडीज़ में होने वाली एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करके रखता है और हमें हेल्प करता है, हमारे हमें मैसेज पहुंचाने का काम करता है। यहाँ हम देखते हैं कि जो न्यूरॉन्स और नर्व सेल्स क्या होती हैं। तो जो neurons is the structure and function unit of nervous system, जो हमारे neuron है या फिर हम जिसे नर्व सेल बोलते हैं, ये हमारे nervous system मतलब unit of nervous system, structure and functional unit of nervous system है। और यहाँ हम सबसे इम्पोर्टेंट बात करते हैं जो कि हमारा यहाँ पे सेंट्रोसोम एब्सेंट होता है। जो हमारी नर्व सेल होती हैं, absent of centrosome and presence of processes. यहाँ पे प्रोसेसेस स्टार्ट प्रोसेसेस यहाँ प्रेजेंट होती हैं जो कि हमारे इम्पल्सेस को पहुँचाने में, इम्पल्सेस को ट्रांसफ़र करने में हेल्पफुल होती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं जो हमारा nervous system है, यहाँ पे थ्री पार्ट में डिवाइड है, जो कि हमारे मेन थ्री पार्ट हैं, nerve cell body, dendrites, axon. तो जैसा कि हम देखते हैं नर्व सेल बॉडी, यहाँ हम देख पा रहे हैं, हम इस डायग्राम की हेल्प से हम देखते हैं यहाँ पे जो मेन हमने तीन नाम बताए हैं, dendrite, cell body and axon. तो इसके भी बहुत सारे पार्ट हैं, लेकिन जो हमारे मेन थ्री पार्ट्स हैं, तो हम इस यहाँ पे जानते हैं कि नर्वस नर्व सेल बॉडी क्या होती है। तो जो नर्व सेल बॉडी है, cell body contain a nucleus. जो हमारा सेल बॉडी है वो एक न्यूक्लियस का कंटेनर है, यहाँ पे न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है और हम यहाँ देखते हैं। और हम जैसे कि हमारे बॉडी में एक पर्टिकुलर एक सेल होता है, तो हमारे nervous system में भी नर्व सेल प्रेजेंट होती हैं। तो उसी तरह से हमारे सेल की बॉडी होती है nerve cell body. Cell body contain a nucleus, it is surrounded by neuroplasm या फिर साइटोप्लाज्म। जैसे कि सेल के अंदर साइटोप्लाज्म भरा हुआ आता है, वैसे हमारे नर्व सेल के अंदर हम न्यूरोप्लाज्म या फिर साइटोप्लाज्म भी बोल सकते हैं, जो कि नर्व मतलब nervous system में यहाँ पे फिल है, तो हम इसे न्यूरोप्लाज्म बोल सकते हैं। तो यहाँ पे साइटोप्लाज्म जो हमारा होता है या फिर जो न्यूरोप्लाज्म होता है, consist of lysosome, mitochondria, Nissl bodies and Golgi. तो यहाँ पर नाइजल बॉडी राइबोसोम की जगह पे यहाँ पे नाइजल बॉडी प्रेजेंट है nerve cell nerve cell body में। Nerve cell can not multiply like other cell. एक यहाँ पे खासियत है नर्व सेल की, यहाँ पे जो सेल होती है मल्टीप्लाई नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे सेंट्रोसोम प्रेजेंट नहीं होता है, सेंट्रोसोम एब्सेंट होता है, जो कि हम पहले बात कर चुके हैं। यहाँ पे सिर्फ प्रोसेसेस प्रेजेंट होती है, सेंट्रोसोम प्रेजेंट नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे जो सेल का मल्टीप्लिकेशन है, मल्टीप्लाई यहाँ पे नहीं होता। अगर कोई नर्व सेल यहाँ पे डैमेज हो गई है या फिर यहाँ पे डेड हो गई है तो उसका मल्टीप्लाई नहीं होगा, वो डिवीज़न मतलब एक सेल उसे डिवाइड नहीं कर सकती है। नेक्स्ट हम देखते हैं नाइजल बॉडी सिंथेसिस प्रोटीन, जैसा कि हमने बात की, जो हमारे सेल्स, जो सेल में होता है वो राइबोसोम प्रेजेंट होता है, लेकिन हमारे जो nervous system के जो सेल होता है, न्यूरॉन सेल होता है, वहाँ पे नाइजल बॉडी प्रेजेंट होती है जो कि प्रोटीन का सिंथेसिस करती है, और यहाँ पे पैक करने के लिए गोल्गी अपार्टस प्रेजेंट होता है। Nissl body present to nerve cell bodies and dendrites, जो हमारे नाइजल बॉडीज़ है हमारे सेल नर्व सेल बॉडीज़ में एंड डेंड्राइट्स दोनों में प्रेजेंट होती हैं, लेकिन एक्सॉन में प्रेजेंट नहीं होती हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो नाइजल बॉडी है वो सेल बॉडीज़ एंड डेंड्राइट्स में प्रेजेंट होती है, लेकिन एक्सॉन में प्रेजेंट नहीं होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं डेंड्राइट्स, जो उसका सेकंड पार्ट है। तो हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे स्ट्रक्चर के हेल्प से देखते हैं dendrites. Dendrites are main receiving और इनपुट रीजन ऑफ neuron. जो हमारा डेंड्राइट्स है, डेंड्राइट्स ही जो हमारे इम्पल्सेस हैं या फिर जो हमारे रीजन में जो हमारे रिसीविंग और इनपुट रीजन ऑफ neuron भी हम इसे बोल सकते हैं, क्योंकि ये क्या कर रहा है, हमारे इम्पल्सेस को रिसीव कर रहा है, इनपुट कर रहा है। तो डेंड्राइट सबसे इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट काम होता है कि ये क्या कर रहा होता है, इम्पल्सेस को रिसीव करता है। It is transmit information toward the nerve cell body. इसका काम क्या होता है, जो हमारी इंफॉर्मेशन है वो हमारे होल बॉडी तक पहुंचाने का काम करता है, मतलब सीएनएस तक पहुंचाने का काम करेगा कौन, dendrites. It is a branch short process of neurons. इसे हम शॉर्ट प्रोसेस भी बोलते हैं क्योंकि इसका काम होता है डेंड्राइट्स से लेके एक्सॉन तक पहुंचाता है, क्योंकि जो हमारे जो इम्पल्सेस होती हैं डेंड्राइट से लेके एक्सॉन तक पहुंचाने का काम करता है। फिर एक्सॉन उसके आगे वहाँ पे जो हमारा इन्फॉर्मेशन होगा उसे ट्रांसफ़र करने का काम करेगा, इसलिए हम डेंड्राइट्स को शॉर्ट प्रोसेस भी बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सॉन। तो एक्सॉन जैसा कि हमें दिख रहा है सेल बॉडी के जस्ट लगा हुआ पार्ट है, जो कि हमें एक लॉन्ग संरचना दिखाई दे रही है, ये हम जिसे एक्सॉन बोलते हैं। इसे larger process of nerve cell इसलिए बोला गया है क्योंकि ये लार्जर प्रोसेस इसलिए बोला क्योंकि जैसे कि हमने डेंड्राइट्स को देखा शॉर्ट प्रोसेस, क्योंकि शॉर्ट प्रोसेस कर रहा है, उसके बाद डेंड्राइट्स के बाद एक्सॉन इंफॉर्मेशन को लेके जा रहा है एक्सॉन टर्मिनल तक, इसलिए हमने लार्जर प्रोसेस इसे बोला है। एक्सॉन इज आउटपुट रीजन, तो जो एक्सॉन होता है वो आउटपुट रीजन है। जैसे कि डेंड्राइट्स में देखा था हमने, ये इनपुट रीजन है, लेकिन एक्सॉन आउटपुट रीजन है, which convey impulses from cell wall to another neurons. Axon का काम क्या होता है, एक्सॉन जो इम्पल्सेस है एक नर्व से दूसरे नर्व्स में इम्पल्सेस को या फिर इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का काम करता है। ये जो हमारे एक्सॉन टर्मिनेट्स है, एक्सॉन टर्मिनेट्स के बाद ही दूसरे जो हमारे न्यूरॉन्स हैं वहाँ के डेंड्राइट्स वहाँ पे अटैच होते हैं।
तो हम यहाँ बात करते हैं the central core of axon. जो हमारे एक्सॉन का जो सेंट्रल कोर है, जो सेंट्रल, जो तो उसे बोलते हैं axoplasm. And axon covered by membrane, जो एक्सॉन है वो जिस मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है उसे एक्सोलेमा बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं जो membrane covered by thick tubular lipoprotein sheath called myelin sheath. जैसा कि हम देख रहे हैं जो मेम्ब्रेन कवर्ड है लिपोप्रोटीन सीथ से है, ये जो हमें ये देखने को मिल रहा है माइलिन सीथ। तो एक्सॉन से जो लिपोप्रोटीन से जो कवर्ड है इसे हमने माइलिन सीथ बोला। येलो कलर की जो हमें दिखाई दे रही है ये माइलिन सीथ है जो कि एक्सॉन को कवर्ड करके रखी है, मतलब लिपोप्रोटीन से या फिर फैट से जो कि है कवर्ड करके रखी है। नेक्स्ट देखते हैं myelin sheath absent are called node of Ranvier. जहाँ पर माइलिन सीथ एब्सेंट है, जैसे कि हम यहाँ देख रहे हैं माइलिन सीथ के बाद एक माइलिन सीथ के बाद यहाँ पे बीच में गैप है, तो इस गैप को नोड ऑफ रैनवियर बोलते हैं। मीन्स यहाँ पे माइलिन सीथ एब्सेंट है तो इस, इस स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं नोड ऑफ रैनवियर। नेक्स्ट देखते हैं myelin sheath is responsible for the white colour of nerve fibres and faster conduction of nerve impulses through the nerve fibres. ये क्या रिस्पॉन्सिबल होता है white colour of nerve fibres के लिए, जो कि इम्पल्सेस को फास्ट कंडक्ट करने के लिए हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं myelin sheath is surrounded thin membrane called neurilemma sheath और शीथ ऑफ शेचवान। जो हमारे माइलिन सीथ के बाहर भी एक लेयर होती है, मतलब पतली सी लेयर होती है, उसे हम उसे न्यूरोलेमा शीथ भी बोल सकते हैं या फिर शीथ ऑफ शेचवान भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो शेचवान सेल की बनी होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं distal end of axon divided into many branches called axon terminates. जो हमारा एक्सॉन का जो एंडिंग पार्ट होगा उसे हम एक्सॉन टर्मिनेट बोलेंगे, जैसा कि हमें ये देखने को मिल रहा है। तो जो हमारा इस ये मैनी ब्रांचेस होती हैं, डेंड्राइट्स, डेंड्राइट्स की तरह ही होती हैं, लेकिन ये यहाँ से डिफरेंट है। तो ये लास्ट एंडिंग पार्ट है। ये तो हमने बात की nervous system के पूरा स्ट्रक्चर देखा, डेंड्राइट्स, यहाँ पे हमने देखा एक्सॉन, और जो बीच में था हमारा न्यूक्लियस या फिर हम ये बोल सकते हैं सेल बॉडी। अब हम बात करते हैं classification of nervous system. तो यहाँ पे nervous system को भी क्लासीफाई किया है। डिपेंड फर्स्ट देखते हैं हम डिपेंडिंग अपॉन स्ट्रक्चर। तो फर्स्ट है जैसा कि माइलिनेटेड neuron, फर्स्ट है myelinated neuron and non myelinated neuron. तो माइलिनेटेड neuron का मतलब है वो न्यूरॉन जो माइलिन सीथ से कवर्ड होती है उसे हम बोलते हैं myelinated neuron. And non myelinated neuron का मतलब है Neuron does not have myelin sheath. जहाँ पर माइलिन शीथ प्रेजेंट नहीं होगी उसे हम बोलते हैं नॉन माइलिनेटिंग न्यूरॉन्स। नेक्स्ट देखते हैं डिपेंडिंग अपॉन द डिस्ट्रीब्यूशन। अब हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो जैसा कि फर्स्ट है somatic neuron and visceral neuron. तो जो सोमैटिक न्यूरॉन होता है it supply the skeletal muscles of the body. जो सोमैटिक न्यूरॉन का काम होता है स्केलेटल मसल्स में जो हमारे, अ, इम्पल्सेस है उसे सप्लाई करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं विसरल न्यूरॉन या फिर ऑटोनॉमिक नर्वस, अ, नर्व फाइबर। तो ये सप्लाई करता है हमारे इंटरनल ऑर्गन, जो हमारा बॉडी का जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं वहाँ पर इम्पल्सिस या फिर इंफॉर्मेशन पहुँचाने का काम करता है, तो उसे हम बोलते हैं विसरल न्यूरॉन या फिर ऑटोनॉमिक या सोमैटिक न्यूरॉन। वो न्यूरॉन है जो कि हमारे स्केलेटल मसल्स को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, उसे हम बोलते हैं सोमैटिक न्यूरॉन। नेक्स्ट देखते हैं डिपेंडिंग अपॉन ओरिजिन। अब हम ओरिजिन की बात करते हैं तो दो, दो तरह के ओरिजिन हमें देखने को मिलते हैं, cranial nerve and spinal nerve. तो जैसा कि हम जानते हैं these nerve arise from brain. जो हमारा क्रेनियल नर्व है ये क्या, ये किस साइड होगा, मतलब ब्रेन जो वाला जो पोर्शन होगा वहाँ इम्पल्सिस अगर मिल, हम यहाँ पे ओरिजिन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अराइज फ्रॉम ब्रेन और स्पाइनल नर्व हमने बोला है स्पाइनल कॉर्ड वाले एरिया को हमने बोला है स्पाइनल कॉर्ड। तो हम यहाँ देख रहे हैं स्पाइनल कॉर्ड थर्टीन यहाँ पे नर्व्स होती हैं और क्रेनियल नर्व में ट्वेल्व नर्व्स देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं डिपेंडिंग अपॉन फंक्शन। तो यहाँ पे फंक्शन की बात करते हैं तो फर्स्ट है सेंसरी न्यूरॉन। इसका काम क्या होता है, यहाँ पे फंक्शन की बात कर रहे हैं क्योंकि हम, तो यहाँ पे सेंसरी न्यूरॉन का काम है neuron that conduct sensory impulses toward the brain और स्पाइनल कॉर्ड। तो जो हमारा सेंसरी न्यूरॉन है इसे हम, इसमें का, इसका काम क्या होता है, जो हमारे इम्पल्सेस हैं ब्रेन या फिर स्पाइनल कॉर्ड तक यहाँ पहुँचाने का काम करता है। जो इन्फॉर्मेशन है या फिर जो इम्पल्सेस हैं वो कहाँ पहुँचाने का काम करेगा, हमारे ब्रेन या फिर स्पाइनल कॉर्ड तक, या हम, या फिर हम बोल सकते हैं हमारे ऑल बॉडी का किसी भी बॉडी पार्ट की जो भी अगर फॉर, फॉर एग्जांपल अगर हमें, आ, सुई चुभी है या फिर गर्म हाथ हो गया है या फिर वहाँ जल रहा है, तो हमें वो क्या करेगा, जो हमारे बॉडी से वो हमें सी एन एस तक या फिर ब्रेन या फिर स्पाइनल कॉर्ड तक हमें इंफॉर्मेशन पहुंचाएगा, फिर वो लौट के आएगा कि उसे हटाना है ना, वो, वो मैसेज देगा। लेकिन जो जाने वाली प्रोसेस होगी इसे हमने सेंसरी न्यूरॉन बोला है कि हमें आग से या फिर हमारा हाथ जल रहा है या फिर सुई चुभी है तो वो हमें जो डेंड्राइट्स के हेल्प से इंफॉर्मेशन हमारे ब्रेन तक जा रही है, इसे हमने बोला ये काम कौन कर रहा है, सेंसरी न्यूरॉन। नेक्स्ट हम देखते हैं मोटर न्यूरॉन। अब हमने पहले बात की जो हमारे इम्पल्सेस हमारे ब्रेन तक पहुँच गए हैं, उसे हमने क्या बोला, किसके हेल्प से पहुँचे, सेंसरी न्यूरॉन के हेल्प से पहुँचे। लेकिन अब हमें हमारे ब्रेन तक तो पहुँच गए, लेकिन उसका रिप्लाई भी तो दे, मिलना चाहिए कि अब हमें करना क्या है। तो हम बात करते हैं मोटर न्यूरॉन की। तो मोटर न्यूरॉन का काम, काम क्या है, neuron that carries impulses from the C N S. अब ये मोटर न्यूरॉन्स का काम होगा कि जो भी इम्पल्सेस हैं सी एन एस से या फिर ब्रेन से उस इम्पल्सिस को वापस रिटर्न करेगा कि आपको हाथ वहाँ से अलग करना है। तो ये काम कौन कर रहा है? मोटर न्यूरॉन कर रहा है। मतलब जो भी ब्रेन से ऑल बॉडी में जो वापस रिटर्न हो रही इंफॉर्मेशन उसे हम मतलब वो काम कौन करता है? मोटर न्यूरॉन्स काम करता है। तो
नेक्स्ट हम देखते हैं सिनेप्सिस। तो सिनेप्सिस क्या होता है? जैसा कि अभी हमने देखा कि डेंड्राइट से लेके एक्सॉन तक एक स्ट्रक्चर था, ये हम स्ट्रक्चर के हेल्प से देख पा रहे हैं। ये डेंड्राइट्स एक्सॉन है, है ना। तो डेंड्राइट्स के बाद एक्सॉन एक लास्ट पोर्शन होता है, लास्ट जो कि हमारा हम बोल सकते हैं यहाँ पे एक्सॉन टर्मिनेट्स हैं, टर्मिनल्स हैं। तो इसके बाद फिर से डेंड्राइट्स यहाँ पे कनेक्ट होती है, तो वो एक दूसरे को मतलब क्या होता है, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक इम्पल्सेस पहुँचने पहुँचाने का काम करता है। लेकिन अभी तक हमें मतलब I think अगर हम ना जानते हो तो आज हमें ये जानकारी हो जानी चाहिए कि ये जो हमारे डेंड्राइट्स और एक्सॉन जो हमारे टर्मिनल्स हैं, ये लास्ट वाला जो पोर्शन है, ये एक दूसरे से कनेक्ट नहीं होते हैं। ये दोनों क्या होते हैं, ये इन दोनों के बीच में गैप प्रेजेंट होता है। जो ये गैप प्रेजेंट होता है ना, तो उस जंक्शन को ही हम सिनेप्स बोलते हैं। ये हम स्ट्रक्चर के हेल्प से देख पा रहे हैं, ये हमें स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। ये जो बीच वाला, ये जो हम रेड यहाँ से देख पा रहे हैं, ये एक्चुअल है इसका। तो ये बीच में जो हम देख रहे हैं, ये जो गैप है, तो इस गैप में जो ये मतलब इस जंक्शन को ही मतलब एक दूसरे से जोड़ने को मतलब जंक्शन को हमने बोला है सिनेप्सिस। तो फर्स्ट तो हम देखते हैं neuron sending the signal called the pre synaptic neuron. जो हमारे इम्पल्सिस, जो भी हमारे ट्रांसमीटर हैं या फिर इंफॉर्मेशन है, जो सेंड कर रहे हैं, उसे हमने बोला है प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन। एंड जो रिसीव कर रहे हैं उसे हमने बोला है पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन। जैसे कि ये ऊपर वाला पोर्शन है, इसे हमने बोला है प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन, नीचे वाले पोर्शन को बोला हमने post synaptic neuron. Pre synaptic neuron क्या कर रहे हैं, इम्पल्सिस को क्या कर रहे हैं, सेंड कर रहे हैं। पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन क्या कर रहे हैं, इम्पल्सिस को जो जो हमारा इन्फॉर्मेशन है उसको क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। तो ये था pre synaptic neuron and post synaptic neuron. और जो बीच में जो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है ये स्पेस है, इसे हमने बोला है synaptic cleft. Pre synaptic neurons and post synaptic neurons called, मतलब जो वहाँ पे बीच में जो क्लेफ्ट है तो उसे सिनेप्टिक क्लेफ्ट बोला है। और इसके अलावा हम देखते हैं यहाँ पे कि इसका जो 20 से 50 एम एम इसकी जो क्या है एन एम यहाँ पे साइज है। नेक्स्ट हम देखते हैं ये neurotransmitter. neurotransmitter की बात करते हैं। अभी तो हमने देखा synapses, जो बीच में जो जंक्शन है उसे हमने बोला है synapses. अब हम neurotransmitter की बात करते हैं। neurotransmitter जो कि इंफॉर्मेशन को
दूसरे न्यूरॉन्स तक पहुंचा रहे हैं। तो हम ये जो बीच में ये दिख रहा है, इसे हम केमिकल सब्सटेंस भी बोलते हैं, क्योंकि नर्व्स जो जो हमारे नर्व्स हैं, इम्पल्सेस हैं, एक दूसरे से अटैच तो है नहीं, तो कैसे हम इंफॉर्मेशन दूसरे न्यूरॉन तक पहुंच रही है, दूसरे नर्व सेल तक पहुंच रही है। तो यहाँ पे जो ये हमारा सिनेप्टिक क्लेफ्ट है, यहाँ पे केमिकल प्रोसेसेस प्रेजेंट होती है, केमिकल सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, जो क्या करता है, इंफॉर्मेशन को फैलाने में या फिर इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करने में हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे neurotransmitter की बात करते हैं। तो ये न्यूरो ट्रांसमीटर हमने बोला किसे है, केमिकल सब्सटेंस को ही बोला। तो the chemical substance responsible for the transmission of impulses through synapses is called neurotransmitter. तो वही हमने जो हमारे सिनेप्सिस, मतलब जो हेल्प से पोस्ट सिनेप्सिस से, प्री सिनेप्सिस से पोस्ट सिनेप्टिक तक जो इंफॉर्मेशन जा रही है थ्रू दी केमिकल सब्सटेंस, तो ये जो इसे ही हमने बोला है neurotransmitter. तो केमिकल सब्सटेंस के हेल्प से क्या हो रहा है, यहाँ पे इम्पल्सेस ट्रांसफ़र हो रही हैं। Neurotransmitter is synthesized by presynaptic neuron and store in vesicles. Neurotransmitter is synthesized by presynaptic neuron या फिर स्टोर इन। तो जो हमारा neurotransmitter है सिंथेसाइज करता है किसे, प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन्स को, एंड स्टोर करता है वेसिकल्स में। जैसे हम यहाँ देख रहे हैं वेसिकल्स हमें देखने को मिल रहा है। तो ये जो neurotransmitter है ये वेसिकल्स में क्या होता है, यहाँ पे स्टोर हो जाता है, है ना। हमें ये देखने को मिल रहा है वेसिकल्स, हम जो कि जानते हैं कि वो जो भी हमारा ट्रांसमीटर है वो यहाँ पे वेसिकल्स में कवर्ड रहता है। फिर बाद में ये क्या करता है, रिसेप्टर यहाँ पे रिसीव कर लेते हैं। प्री सिनेप्टिक से वो बाद में पोस्ट सिनेप्टिक में जाता है, मतलब जो ट्रांसमीटर होता है वो क्या कर रहा है, दूसरे न्यूरॉन तक हमें पहुंचाने का काम कर रहा है इंफॉर्मेशन को। Neurotransmitter passes through synaptic cleft from pre synaptic neuron to post synaptic neuron and attach to receiver. वही जैसे कि हमने बात की, जो हमारा इंफॉर्मेशन है ट्रांस, जो हमारा neurotransmitter है वो क्या करेगा, ये ऊपर वाला जो हमारा पोर्शन है pre synaptic and post synaptic नीचे वाले, तो पोस्ट सिनेप्टिक का काम क्या है, इम्पल्सेस को या, या फिर जो हमारे इंफॉर्मेशन को क्या कर रहा है, ये रिसीव कर रहा है। तो neurotransmitter क्या कर रहा है, यहाँ पे रिसीव कर रहा है, अटैच कर रहा है, है ना, तो रिसीव कर रहा है। तो नेक्स्ट देखते हैं, after attachment it transmit the impulses from one neuron to another neuron. जैसे ही जो अटैचमेंट है या फिर आफ्टर अटैचमेंट जो ट्रांसमिट है neurotransmitter क्या हो जाती है, इम्पल्सेस जो होती हैं वो रिसीव हो जाती हैं, मतलब रिसीव हो गई तो क्या हो गया, वन न्यूरॉन से अनदर न्यूरॉन तक इम्पल्सेस क्या हो गई, यहाँ पे ट्रांसफ़र हो गई। तो ये था हमारे neurotransmitter का काम। I hope कि आपको समझ में आया होगा कि neurotransmitter है क्या। अगर आपको समझ में ना आया हो, अगर कहीं डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.